सर्दार साहेपना सानिध्यमा बीजा दिवसे पदारेला तमील बंधवोने वणक्कम सदियो विती गया बाद फरी एकवार मोळ सवराष्ट्रियनने पोतानी मात्रु भूमीना दर्शन कराववना उम्द आशाय साथे वडाप्रदान श्री नरेंद्रबाई मोधीना विजनरी नेत्रुत्व अने मार्ग दर्शन हेठल राज्य सरकार्द्वारा त्रीसमी एप्रिल सुधी सवराष्ट्र तमील संगम कारेक्रमनू उम्द आयोजन करवामा आवियो छे जे वडाप्रदान श्री ना एक भारत स्रेष्ट भारतना सूत्र ने चरीतार्थ करी रहियो छे हालमा नर्मदा जिल्लामा सौराष्ट्रियन तमील बांधवो स्टेच्यू अफ यूनिटीना सानिध्यमा आवि दन्यतानो अनुबव करी रहा छे आ संगम बे राज्योना संबंधोनो छे नर्मदा जिल्लामा बीजा दिवसे Statue of Unity एकता नगर खाते पदारेला 306 तमिल बांधवों सव प्रथम एकता मोलनी मुलाकात करी प्रवास्नी शरुआत करी हती जियां तमिल बांधवों वड़ा प्रदान श्रीना लोकल फोर वोकलना सूत्रने यथार्थ करवा माटे स्वदेशी चीजवस्तुओनी प्रदर्शनी औने वेचान थी अत्यांत प्रभवित थया हता एकता नगर नी मुलाकात बाद गुजरात नी जीवादोरी समान सर्दार सरोवर नर्मदा डेम नी मुलाकात पण मेमानों माटे खास बनी रही हती एकता नगर ना गाइड मित्रो द्वारा तमिल मेमानों ने डेम नी टेकनिकल माहिती सहित तेना माटे थयला बोहला प्रयासो औने संगर्श बाद डेम ना निर्मान मा मलेली सफरताना परिणाम स्वरुक आजे गुजरात नी प्रजानी सुखा करी अंगे पन माहित गार कर स्टेच्यू अफ यूनिटी परिसर मा संध्या टाने प्रवासियो माटेना आकर्शन नुकेंद्र इवा लेसर शो मा उपस्तित सव तमिल बांदवोय सर्दार साहेबना जीवन कवन अने विश्वनी सव थी विराट प्रतिमाना निर्मान नी जिन्वत बरी माहिती लेसर श स्वपन समा सौराष्ट्र तमिल संगम कर्यक्रम थकी पूर्ण थतू नजरे पडिरयू छे चीए बिल्ड़ शोफ त्मिल अत्यजिए विव्स बीकिय। संग अधो इन देखर य। झै क्टुर्ण एक्टरन दन एंगर्सarily तरहर्सी ठसेखर मां एंपने। में क्झे विर् zuk पमोड़ सिर्र्मा इंटन क्या प्र्मी मनिल for having this, arranged this program, Saurashtra Tamil Sangamam Yatra. Thank you very much. Now we are at Ekta Mall. It is very near to Statue of Unity. It is a pride of our nation. We all came to know about this Sadar Vallabai Patel statue from a lot of media. Now we are seeing in front of our eyes and we are standing in Ekta Mall. This mall is inaugurated with the purpose of creating unity and diversity of our nation. The products from the various parts of India were displayed and exhibited for sales to encourage the sale of our made in India products. So product from every part of India is displayed here. I purchased two things. These are very creative people's creative mind just reflected on the products. I could see the unity in this diversity. So I feel proud to be an Indian. And I am standing in the place nearby the Statue of Unity. So we have to be united. So we have to give voice for purchasing products made in India by different people from different cultures, from different parts of various states. So in that purpose, our Modi ji has given this project in the name of Okal for Local. So we have to give voice for the products made in India. । । । । और यहां के सारी चीजे हमने देखी, अब हम वलब भाई पटेल जी की स्टाचू के पास खड़े हैं, बहुत बड़ी स्टाचू है, प्रतिमा मूर्ती है, और हमें देखके बहुत ही आश्चरिय चकित लगा कि इतना बड़ा है ये, दुनिया में बहुत ही ऐसा तो हमने सब वो सब आमने देखा तो बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई, एक भारत, च्रेश्ट भारत हमारा भारत, जैइंड, परदान मंदरी श्री नरजरी मोर्जी जी को, उनको मंदरियों को और गुजरात के सीयम और मंदरियों को, हम बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, अगर ये थावरास्ता तमिल संकमम नहीं होता तो हम ये गुजरात नहीं आ सकते हैं, और ये सोमनाद और पटेलशले को हम नहीं देख सकता हूँ, हम पटेलशले को देखने में बहुत आच्री होता है, ये कैसे ये बना है, और ये सरोबर कितरी डप्त है, 400 फीट दप ये बहुत आच्री होता है हमें देखने में, बहुत अच्चा काम करते हैं, IRTC बहुत सुंदर सर्विस करते हैं